दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सभी का आप ही के चैनल Usha Ki Kiran में। आज हम बात करेंगे भारत की सबसे सेफेस्ट MPV Mahindra Marazzo के बारे में, जो कि तीन तरह के वेरिएंट्स में आती है, M2, M4 और M6। दोस्तों आज के वीडियो के लिए हमने चुना है इसका बेसिक वेरिएंट M2, जिसकी हम ऑन रोड प्राइस के बारे में सबसे पहले आपको बताएं तो तेरह लाख चौवन हज़ार आठ सौ पिचासी रुपये में आप इसको ऑन रोड इंदौर में खरीद सकते हैं। दोस्तों आपके शहर में थोड़ी सी प्राइसिंग भिन्न हो सकते हैं। चलिए दोस्तों बात कर लेते हैं इस गाड़ी के हम सबसे पहले फ्रंट लुक की, जहां पर आपको काफ़ी शानदार इसके अंदर डुअल चैम्बर हेडलाइट्स मिलते हैं, जो कि हेलोजन बल्ब के साथ में ही आएंगे। अगर हम टॉप वेरिएंट में जाते हैं तो वहां पर आपको प्रोजेक्टर हेडलैम्प्स भी लेने का प्रावधान होता है। सामने से गाड़ी कुछ इस तरह की दिखती है, Mahindra का लोगो, दो दो आपको वॉशर के साथ में वाइपर मिलेंगे। साइड प्रोफाइल की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको शानदार व्हील बेस मिलता है लगभग 2760 मिलीमीटर का, और ओवरऑल इसकी लंबाई है 4585 मिलीमीटर के आसपास। तो इस तरह की गाड़ी है जहाँ पर आपको बेसिक वेरिएंट में ब्लैक कलर के इसके ORVMs देखने के लिए मिलेंगे, जिनको कि आपको मैनुअली ही फोल्ड करना होता है, जिसके ऊपर आपको टर्न इंडिकेटर वगैरह भी मिल जाते हैं। तो बेसिक वेरिएंट के अंदर दोस्तों आपको ज़्यादा सुविधाएं तो नहीं मिलती हैं अगर देखा जाए, लेकिन फिर भी तमाम सारी सुविधाओं का एक पैकेज आपको बेसिक वेरिएंट के अंदर देखने के लिए मिल जाता है। बॉडी कलर्स के ही यहाँ पर आपको डोर हैंडल्स नहीं मिलेंगे, लेकिन आप इनको कलर भी करवा सकते हैं अगर आपको करवाने हो तो आफ्टर मार्केट। चलिए दोस्तों पैसेंजर डोर को ओपन करके देखते हैं तो कुछ इस तरह की हमें दिखती है Mahindra Marazzo अंदर से, जिसके अंदर इंटीरियर जो है यहाँ पर डुअल कलर टोन के अंदर दिखाई देता है, बेज कलर और ब्लैक कलर। डोर के ऊपर दोस्तों आपको यहाँ पर पानी की बोतल रखने के लिए जगह मिलती है, काफ़ी सारा स्पेस मिलता है। सारे ही डोर के ऊपर आपको यहाँ पर पावर विंडो मिल जाते हैं। Mahindra Marazzo के बेसिक वेरिएंट के अंदर दोस्तों आपको म्यूजिक सिस्टम वगैरह नहीं मिलता है, इसलिए यहाँ पर आपको स्पीकर वगैरह एडिशनली लगाने पड़ेंगे। अगर अंदर की हम सीटिंग्स की बात करें तो सीट्स काफ़ी कंफर्टेबल हैं, जिसके ऊपर आपको एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिलेंगे सारे ही सीट्स पर, और काफ़ी बेहतरीन कुशन फैब्रिक अपहोल्स्ट्री के साथ में आपको यहाँ पर जो है ये सीट्स मिल जाती है, जहाँ पर आपको थाई सपोर्ट भी अच्छा मिलता है और इनका जो कुशन है वो काफ़ी बेहतरीन यहाँ पर दिया गया है। दोस्तों Mahindra Marazzo के अगर हम माइलेज की बात करें तो नई गाड़ियों के साथ में BS6 इंजन मिलता है, जहाँ पर लगभग आपको साढ़े सत्रह तक का माइलेज जो है कंपनी के द्वारा बताया जाता है। बात करते हैं अदर फीचर्स की, जैसे कि यहाँ पर आपको एक ग्लव बॉक्स मिलता है, काफ़ी बेहतरीन है, जिसके अंदर आपको कूल फैसिलिटी नहीं मिलती है बेसिक वेरिएंट के अंदर, और इस तरह का हमें जो है इसका डैशबोर्ड यहाँ पर दिखाई देता है। साथ ही दोस्तों आपको यहाँ पर म्यूजिक सिस्टम लगाने के लिए जगह मिलती है। Mahindra Marazzo के दोस्तों सभी वेरिएंट्स के अंदर आपको automatic climate control air condition दे दिया जाता है, जो कि बेसिक वेरिएंट से ही इन सब चीज़ों की यहाँ पर शुरुआत हो जाती है। सामने की साइड में आप मोबाइल चार्ज करने के लिए अपने आपको जगह मिल जाती है, मोबाइल चार्ज कर सकते हैं। 6 स्पीड मैनुअल ट्रांसमिशन के साथ में आती है Mahindra Marazzo, जिसका जो गियर शिफ्ट लीवर है उसको डैशबोर्ड के अंदर ही अटैच किया गया है, जिससे कि यहाँ पर स्पेस काफ़ी अच्छा खासा हमें मिल जाता है। तो इस तरह का हमें इसका गियर शिफ्ट लीवर मिलता है।
Mahindra Marazzo के अंदर दोस्तों आपको कई सारे सेफ्टी फीचर्स भी मिलते हैं, जैसे कि सेंट्रल लॉकिंग है, हाई स्पीड अलर्ट है, ऑटो डोर लॉकिंग है और स्पीड अलर्ट है। इस तरह की चीज़ें आपको मिलती हैं। चलिए पीछे के डोर को हम ओपन कर लेते हैं। पीछे से हमें कुछ इस तरह की मिडिल वाली जो रो है कुछ इस तरह की दिखाई देती है। डोर के ऊपर आपको यहाँ पर भी काफ़ी सारा स्पेस मिलता है, पानी की बोतल रखने के लिए जगह मिलती है, पावर विंडो के स्विचेज मिल जाते हैं कंट्रोल, और इस तरह का जो है हमें यहाँ पर इसका फिटमेंट दिखाई देता है। डुअल कलर टोन के साथ में ही आपको इसका डोर ये वाला भी मिल जाता है। अंदर आपको दोस्तों यहाँ पर जो है 7 सीटर और 8 सीटर, अगर हम मिडल रो की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर आपको पायलट टाइप की जो है इसके अंदर कैप्टन टाइप की सीट्स मिलती हैं, जिसको कि आप फोल्ड करके पीछे की साइड में जा पाएंगे। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख पाएंगे यहाँ पर आपको 3 लोगों की बैठने की व्यवस्था हो रही है बीच में, यानी कि आप यहाँ पर बैठ सकते हैं। और एक और वेरिएंट आता है जिसके अंदर आपको कैप्टन टाइप की सीट्स मिल जाती हैं। यहाँ पर आपको हेडरेस्ट मिलते हैं एडजस्टेबल, जिनको कि आप अपने कंफर्ट के हिसाब से जो है एडजस्ट कर सकते हैं। साथ ही दोस्तों ये जो मिडिल वाली रो के अंदर ये वाली जो सीट है इसको आपको जो है फोल्ड करने के लिए एक यहाँ पर लीवर मिलता है, जिससे कि आप उसको ईजिली फोल्ड कर पाएंगे और जिससे कि आपको जो है पीछे जाने के लिए जगह बन जाती है। तो इस तरह से कुछ आप अपनी इस सीट को फोल्ड करते हैं और इस सीट को फोल्ड करने के बाद में जो है आप पीछे जा पाएंगे। तो इस तरह का सीटिंग अरेंजमेंट है। पीछे भी काफ़ी बेहतरीन आपको यहाँ पर सीटिंग स्पेस मिलता है दो लोगों के बैठने के लिए, और वहाँ पर अभी आपको जो है एडजस्टेबल हेडरेस्ट वगैरह मिल जाते हैं। साथ ही दोस्तों ऊपर की साइड में अगर आप देखें तो यहाँ पर आपको सराउंड कूलिंग सिस्टम मिलता है, जिससे कि पीछे के जो पैसेंजर हैं या मिडिल रो के पैसेंजर हैं उनके लिए यहाँ पर अच्छी खासी आपको यहाँ पर कूलिंग इफेक्ट आ जाता है। साथ ही दोस्तों आपको यहाँ पर लाइट वगैरह भी मिल जाती है। तो काफ़ी बेहतरीन फीचर्स के साथ में लेस है नई Mahindra Marazzo M2 variants की हम बात कर रहे हैं। इस तरह का आपको इसका कुछ अंदर से इंटीरियर दिखाई देता है। साथ ही दोस्तों यहाँ पर आपको अगर हम डोर हजार वार्निंग हो गया, सीट बेल्ट रिमाइंडर हो गए, साइड इम्पैक्ट बीम हो गया, क्रैश सेंसर हो गया और फ्रंट इम्पैक्ट बीम सेंसर, इस तरह की सुविधाओं से लैस है नई Mahindra Marazzo, जिसके अंदर आपको कई सारे सेफ्टी फीचर्स देखने के लिए मिलते हैं। तो ये था दोस्तों इसके अंदर का व्यू। अब हम चलेंगे गाड़ी के पीछे की साइड में। पीछे से हमें कुछ Mahindra Marazzo इस तरह की दिखाई देती है, जहाँ पर आपको काफ़ी बड़ा सारा इसका रियर का जो ग्लास है वो मिलता है, Mahindra का लोगो मिलेगा, ऊपर आपको हाई स्टॉप जो है इसका लाइट मिलेगा, यानी कि ब्रेक लाइट मिल जाती है। और पीछे आपको रियर वाइपर और डिफॉगर बेसिक वेरिएंट के अंदर नहीं मिलते हैं। Mahindra के राइट हैंड साइड में आपको क्रोम फिनिश के साथ में ब्रांडिंग मिलेगी, साथ ही मिलेगी M2 की ब्रांडिंग, और लेफ्ट हैंड साइड में आपको मिलती है Mahindra की ब्रांडिंग। तो इस तरह का आपको इसका रियर जो है लुक दिखाई देता है। जहाँ पर अगर हम सेफ्टी की बात करें दोस्तों तो पीछे की साइड में आपको यहाँ पर चार चार रिवर्स पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं। आपको रिवर्स कैमरा जो है वो एडिशनली लगाना पड़ेगा।
Mahindra Marazzo के अंदर दोस्तों आपको 45 लीटर का फ्यूल टैंक मिलेगा, यानी कि डीजल टैंक मिलेगा और साथ ही आपको इसके अंदर एड ब्लू भी डालना पड़ेगा। इसके पीछे की साइड में आपको नीचे जो है इसका स्पेयर व्हील भी माउंटेड मिल जाता है। तो Mahindra Marazzo के अंदर दोस्तों अगर हम फ्यूल ऑप्शंस की बात करें तो सिर्फ और सिर्फ ये डीजल वेरिएंट्स के साथ में ही अवेलेबल होगी। चलिए इसके टेल गेट को हम खोल लेते हैं। यहाँ पर आपको 190 लीटर का बूट स्पेस मिलता है। साथ ही आपको पीछे की जो रो है उसको 60-40 के रेशो में जो है टिल्ट करने का भी प्रावधान मिल जाता है, जिससे कि आप अपने बूट स्पेस को बढ़ा सकते हैं। तो इस तरह की दिखती है हमें कुछ Mahindra Marazzo पीछे की साइड से। यहाँ पर आपको कई सारे फीचर्स मिल जाते हैं। आप अपनी तीनों ही रो को फोल्ड, मतलब दोनों जो पीछे वाली और मिडिल रो है, इन दोनों रो को भी अगर आप फोल्ड कर देते हैं तो आपको अच्छा खासा यहाँ पर बूट स्पेस मिल जाता है। चलिए दोस्तों ड्राइवर साइड के डोर को भी ओपन करके देख लेते हैं। ड्राइवर साइड के डोर के ऊपर हमें कुछ इस तरह के कंट्रोल स्विचेस मिलते हैं देखने के लिए। सारे ही पावर विंडो के स्विचेस मिलेंगे। ORVM को आपको मैनुअली एडजस्ट करना पड़ेगा, जिसका स्विच यहाँ पर आपको कोई भी देखने के लिए नहीं मिलता है। यहाँ पर भी आप अपना पानी की बोतल वगैरह रख सकते हैं। तो इस तरह की चीज़ें मिलेंगी। यहाँ पर आपको आइसोफिक्स चाइल्ड सीट माउंट मिल जाएगा। हाई स्पीड अलर्ट सिस्टम के साथ में आपको क्रैश सेंसर जैसी सुविधाएं यहाँ पर मिल जाती हैं। ड्राइवर की सीट जो है उसको आप आगे पीछे और रिक्लाइन एडजस्ट कर पाएंगे। आपको हाइट एडजस्ट करने का प्रावधान या सुविधा यहाँ पर नहीं मिलेगी। तो कुछ इस तरह की है Mahindra Marazzo, जहाँ पर आपको आगे के दोनों ही सीट्स यानी कि ड्राइवर एंड को पैसेंजर के लिए एयरबैग सिस्टम मिलेगा, जिससे कि सेफ्टी आपकी बढ़ जाती है। इस तरह का आपको ब्लैक कलर का इसका स्टीयरिंग मिलता है, जिसके बीच में आपको मिलता है Mahindra का लोगो, साथ ही यहीं पर मिलेगा आपको इसका हॉर्न। इसके अंदर दोस्तों आपको टिल्ट स्टीयरिंग मिलता है, टेलीस्कोपिक फंक्शन, टेलीस्कोपिक फंक्शन आपको यहाँ पर नहीं मिलेगा। आपको सिर्फ और सिर्फ टिल्ट फंक्शन इस स्टीयरिंग के साथ में मिल जाता है। पावर स्टीयरिंग मिलेगा, जो कि इलेक्ट्रिकली असिस्टेड ये स्टीयरिंग आपको यहाँ पर मिल जाता है। साथ ही काफ़ी शानदार आपको यहाँ पर इसका इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर मिलेगा, जिसमें आपको टैकोमीटर, स्पीडोमीटर, बहुत सारी इन्फॉर्मेशन शो होंगी। फिलहाल गाड़ी की जो बैटरी है वो डाउन हो चुकी है, नहीं तो मैं आपको इसको ऑन करके भी बता देता। ऊपर की साइड में आपको यहाँ पर सनवाइजर मिलते हैं। को पैसेंजर साइड में आपको वैनिटी मिरर मिलेगा। ड्राइवर के लिए यहाँ पर आपको कोई कांच नहीं मिलता है, ना ही कोई टिकट होल्डर मिलता है। साथ ही दोस्तों आपको व्हाइट कलर की यहाँ पर एलईडी के साथ में आने वाली इसकी रूम लाइट भी मिल जाती है आगे की साइड में। तो इस तरह का था दोस्तों इसका सामने का लुक, जहाँ पर आपको तमाम सारे फीचर्स देखने के लिए मिलते हैं। Mahindra Marazzo के अगर हम इंजन की बात करें दोस्तों, तो यहाँ पर आपको काफ़ी बेहतरीन BS6 इंजन मिलता है, जिसके ऊपर आपको 5 साल 1 लाख किलोमीटर की वारंटी मिलती है कंपनी की तरफ से, जिससे आपको माइलेज मिलेगा 17.3 किलोमीटर के आसपास का। चलिए दोस्तों इसके बोनट को हम ओपन कर लेते हैं। यहाँ पर आपको काफ़ी मजबूत और काफ़ी हैवी स्टील मटेरियल के साथ में बनाया हुआ इसका बोनट मिलता है। और यहाँ पर आपको मिलेगा लगभग चौदह सौ सत्तानवे सीसी का, यानी कि 1.5 लीटर का BS6 diesel engine, 4 cylinder 4 valve technology पे काम करता है। CRDI इंजन है, जिसके अंदर आपको टर्बो चार्ज मिलेगा।
अगर हम पावर की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर इससे आपको 121 bhp की पावर मिलेगी लगभग सैंतीस सौ आरपीएम के आसपास, पैंतीस सौ आरपीएम के आसपास और 300 एनएम का टॉर्क मिलेगा 1750 से लेकर के 2500 आरपीएम के आसपास। तो इस तरह का आपको यहाँ पर इसका इंजन कंपार्टमेंट देखने के लिए मिलता है, जिसके अंदर आप देख सकते हैं आपको टर्बो चार्ज है, साथ ही आपको यहाँ पर 12 वोल्ट के इलेक्ट्रिकल कनेक्शंस मिलते हैं, जिसके अंदर आप देख सकते हैं आपको एमरॉन की बैटरी यहाँ पर मिल जाती है। तो दोस्तों गाड़ी है कुछ इस प्रकार की, जिसके अंदर अगर हम सेफ्टी की और फीचर्स की बात करें तो चारों ही जगह पर आपको यहाँ पर डिस्क फैसिलिटी मिलती है। ब्रेकिंग की अगर बात करें तो डिस्क ब्रेक मिलते हैं आपको चारों ही टायर्स के अंदर, चारों ही व्हील्स के अंदर। साथ ही आपको A B S, E B D जैसी सुविधाएं भी मिल जाती हैं। बोनेट के ऊपर इंसुलेशन को लगाया गया है, जिससे गाड़ी के अंदर किसी भी प्रकार की कोई इंजन की आवाज़ वगैरह ना आ पाए। ओवरऑल जो गाड़ी का कर्व वेट है वो है 1650 केजी के आसपास। और इस तरह का था दोस्तों हमारा आज का रिव्यू। उम्मीद करता हूँ आपको पसंद आएगा। अगर पसंद आया तो एक लाइक कर दीजिएगा और पहली बार मेरे चैनल पर अगर आप आए हैं तो इसे आप सब्सक्राइब करना ना भूलें। इन गाड़ियों को खरीदने के लिए आप इंदौर में सौम्या व्हीकल्स पर संपर्क कर सकते हैं, जहां पर आपको तमाम सारे Mahindra के व्हीकल्स अवेलेबल होंगे। तो आज के लिए इतना। जय हिंद, जय भारत।